हालो फ्रेंस गुड मोधी केर मानिंग दोस्तों मोधी केर में आप सभी का स्वागत है तो चलिए दोस्तों आज मैं आप लोग को अपने इस वीडियो में आएक्टिव राइस ब्रान आयल के बारे में बताऊंगा दोस्तों जैसा कि आप जान रहें कि हमारी मोधी केर कंपनी एक्टिव राइस ब्रान आयल यानि की जो चावल की भूसी है उसका तेल बनाई है और जैसा कि आप जानते थे कि एक लीटर का पाउच जो होता है सबसे पहले आता था अब जो है उसके साथ साथ दोस्तों पांच लीटर के गैलन भी आ गया है आप एक साथ पांच लीटर अपने इस वीडियो में मैं इसकी गुरवत्ता हुँगा और कितने का कौण सा पढ़ेगा एक पांच लीटर का उत-क मिंए Mmm अब जो है पांच लीटर में भी निकाल दिया है आप सको सबसे पहले इसकी खासियत बता दू दोस्तों कि इस अब जो तेल मिलता है हम लोगों इसमें बिटामिन A और बिटामिन D प्रचूर मातरा में मिला हुआ है दोस्तों यह हार्मफूल नहीं है इसमें कोई harmful नहीं chemical मिला हुआ है दोस्तों हमारे liver के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है इसमें बनावा भोजन, पूडी, पराठा, सबजी, सबकुछ सुपाच्य होता है अच्छे से पज़ जाता है नहीं हमारे liver में कोई fight होता है नहीं किसी प्रकार की समस्या होती है इंडाइजेशन की समस्या नहीं होती है दोस्तों इतना अच्छा यह तेल माना जाता है कि इसको अगर इसमें हम पूरी, पराठा कुछ भी बनाते हैं तो इसमें बहुत ज़्यदा एब्साब नहीं करता है पूरी में बहुत ज़्यादा सोकता है तुरंट जो है नार्मल हो जाता है सुखा हो जाता है दोस्तों और दोस्तों मैं आपको इसकी खासियत बता दू कि अगर मार्केट का कोई रिफाइन लेकर आ रहा है तो वह बहुत इसके गुडवत्ता में बहुत पतला होता है यह उसस के साथ सुदता है नंबर वन की दोस्तों इसमें किसी प्रकार का हार्मफुल केमिकल नहीं मिला गया है नहीं हमारे लीवर को सबसे बड़ी चीज मैं आप लोग को बता दू कि आजकाल जीतनी भी समस्याइं हो रही है सुगर हो रहा है बीपी बढ़ रही है यह सब हमारे इ इंसूलिन का निर्मार होता है इंसूलिन ही दोस्तों हमारे ग्लुकोज को जो सरकरा हुमारे सरीर में रटाहिएब को मांड करता है अगर इम्सुलीन बनना कम हो जाता है तो जो शूगर होता है उसको फ्रेक्श्यइट होने लगता है और सूगर की विमारी होने लगती है दोस्तों पह loro पर इनक्रियाज क्याम करना बंद कर दिता है प्रहें लीवर पर इफेक्ट पड़ता है फिर इसके बाद पहyssनक्रियाज पर यह एफ्यक्ट पड़ता है तो लीवर खराब होता है इसका पर फिर इसका बहुत शुगर होने लगेगा पर अचले खाना नहीं सही पचेगा तो अब बढ़ेगा तो हर्ट अटेक की समस्या आने लगी बिपी की समस्या आने लगी तमाम बीमारी आने लगी दोस्तों मैं अब बठाज वो मारकेट का रिफाइन होता आर्भ बिल्कुल जहर होता है क्योंकि ऊसमें आनेकी प्रकार के केमिकल होते है और बहुत च्रूपन यह पक़ाया गात्या सब्सक्राइब में बहुत ज़्यादा हर्मफोल होता है पहले दोस्तों किसी को जल्दी बीपी होती थी ना सुगर होता था जब से लोग रिफाइन खाने लगे तब से समस्य आने लगे दोस्तों मोधी केर का जो एक्टिव राइस ब्रान आयल है यह भूसी से बना हुआ है जो कन होता है लिए मैं आप लोग को बता दू कि एक लीटर एक्टिव राइस ब्रान आयल का यह मर्पी जो है एक सो पचासी रुपिया है और दोस्तों हमारे डीपी प्राइस है एक सो पाइंसाट रुपिया तो दोस्तों यह मार्केट रेट जो अगर आप किसी दूसरे अच्छी कंपन का लेंगे कहीं न कई से मंगा पड़ेगा हमारी कंपनी डीपी प्राइस में एक सो पाइंसाट रुपिया में दे रही है और दोस्तों इसका बिजनस बाइलू भी 33 बनता है और पॉइंट बाइल बनता है दोस्तों एक लीटर एक्टिव राइस ब्रान आयल का लेकिन कंपन है उसमें फाइदा भी आपकी बचत भी है तो दोस्तों मैं आपको चलिए बता दूं कि 5 लीटर का एक्टिव राइस ब्रान आयल का यहमार पिये 895 रुपिया और आपको डीपी प्राइज 799 बेडीपी प्राइस पे मिलता है दोस्तों याद रखिए दोस्तों आपको जिस बrire बिजनेस बैलू यह यह चैसा कि आप जानते हैं कि ऊसे बनाया जाता है यह बिल्कुल सूद्ध होता है और यह हमारे snacks तो चलिए समरे के लिए सहाथ हमारे ब्रेन के लिए हमारे suzal के लिए सरीर के इसकीन के लिए सबके लिए अच्छा है अज तो हमेरार जो है पचाता है और हमारे जब DOC मैंने आपको बता दिया कि आप 진्थ की बिलकुल जहर होता है और जो हमारा toad यहां आय या तो एक्टिव राइस ब्राण आयल को प्योग करिए या तो बिल्कुल सूद्ध सरस्तों का तेल मिलता है तो आप खाईए दोस्तों इससे आपका लीवर सही रहेगा आप सही रहेंगे आपको कोई क्रोनिंग डिजीज नहीं होगी मेरा वीडियो अच्छा लागा तो जद